स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में गरीबी दर में कितनी गिरावट दर्ज की गई है? ए उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रतिशत, बी बीस प्रतिशत से लगभग पंद्रह प्रतिशत, सी सत्ताईस प्रतिशत से लगभग नौ प्रतिशत, डी पच्चीस प्रतिशत से लगभग सत्रह प्रतिशत। आंसर ए उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रतिशत। एक्सप्लेनेशन। नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत की गरीबी दर उनतीस प्रतिशत से घटकर लगभग ग्यारह प्रतिशत हो गई है। इस अवधि में भारत में लगभग 25 करोड़ लोगों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला है। वर्तमान में भारत में नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में बीवीआर सुब्रह्मण्यम कार्यरत है। अगला प्रश्न।
यूक्रेन पर वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? A USA, B Japan, C स्विट्जरलैंड, D France. Answer C स्विट्जरलैंड। Explanation. यूक्रेन पर एक वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के अनुरोध पर स्विट्जरलैंड में आयोजन किया जाएगा, जिसका उद्देश्य 2022 में यूक्रेन में रूस की घुसपैठ से उत्पन्न संघर्ष को हल करना है। गौरतलब है कि रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन में अपनी सेना भेजी थी, तब से दोनों देशों के बीच संघर्ष जारी है। अगला प्रश्न। ग्लोबल फायरपावर रैंकिंग में दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत की रैंक क्या है? A two, B three, C four, D five. Answer C four. Explanation. हाल ही में ग्लोबल फायर पावर ने सैन्य क्षमता के आधार पर दुनिया के देशों की एक रैंकिंग जारी की है। दुनिया की सबसे ताकतवर सेनाओं में अमेरिका पहले, रूस दूसरे और चीन तीसरे स्थान पर है। इस रैंकिंग में भारत को चौथा स्थान दिया गया है। इस रैंकिंग में दुनिया के 145 देशों को शामिल किया गया है। पड़ोसी देश पाकिस्तान नौवें स्थान पर है। इस रैंकिंग में सैन्य क्षमता का आंकलन करने वाले 60 फैक्टर्स को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न। विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? A रमेशबाबू प्रज्ञानंद, B Vidit Gujrathi, C Pentala Harikrishna, D Gukesh D. Answer A रमेशबाबू प्रज्ञानंद। Explanation. भारतीय युवा शतरंज खिलाड़ी रमेशबाबू प्रज्ञानंद ने नीदरलैंड में आयोजित टाटा स्टील मास्टर्स में विश्व शतरंज चैंपियन डिंग लिरेन को हरा दिया है। इस जीत के साथ प्रज्ञानंद विश्वनाथन आनंद के बाद मौजूदा चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतीय बन गए। वह लाइव रेटिंग के मामले में आनंद को पछाड़कर भारत के नए नंबर एक शतरंज खिलाड़ी भी बन गए हैं। अगला प्रश्न। असम राज्य के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया जाएगा? A Raghuram Rajan, B रंजन गोगोई, C Ratan Tata, D Amit Shah. Answer B रंजन गोगोई। Explanation. Assam के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा ने हाल ही में घोषणा की है कि पूर्व chief justice of India CJI और राज्यसभा सांसद रंजन गोगोई को असम वैभव पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। असम वैभव राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सीजेआई रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पांच जजों की बेंच ने साल 2019 में अयोध्या राम मंदिर पर अहम निर्णय दिया था।